हेलो एंड नमस्कार everyone, this Ritesh, welcome back to the classo. इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं कुछ ऐसे क्वेश्चंस, टॉपिक रहेगा प्रॉब्लम्स ऑन नंबर्स, यानी कि संख्याओं पर आधारित कुछ ऐसे प्रश्न जो आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। इस तरह के क्वेश्चंस आपके रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम में, एनटीपीसी के जो अभी एग्जाम होने वाला है सीबीटी टू उसमें पूछा जाएगा, फिर एसएससी के एग्जाम में भी पूछा जाता है। तो चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe classo and also press the bell icon. देखिए सबसे पहला क्वेश्चन नंबर वन है, एक संख्या चौवन से यानी कि 54 से उतनी अधिक है जितनी बिरासी से क्या है वो कम है, संख्या ज्ञात कीजिए। चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से आपको बताना है कौन सा सही आंसर होगा। देखिए सबसे पहले आप इसको अच्छे से समझिए। यहाँ पूछ एक तो आप ऑप्शन सभी बना सकते हैं, लेकिन पहले हम लोग बेसिक से सीखते हैं। क्या बोल रहा है कि मान लेते हैं वो संख्या क्या है, एक्स है, ठीक है, मान लेते हैं वो संख्या एक्स है। तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, एक संख्या चौवन से उतनी अधिक है, तो अगर मान लीजिए चौवन से उसको घटा लें, ठीक है, और बोल रहा है बिरासी से कितनी कम है, और उसमें जो है हम लोग बिरासी से उसको घटा लें, मतलब देखिए चौवन से अधिक है तो इसमें से चौवन घटेगा, और बोल रहा है बिरासी से कम है, ठीक है, तो बिरासी से घटेगा, ठीक है। ये हुआ इक्वेशन। अगर इसको आप समझ लेते हैं तो आप यहाँ से x का मान निकाल लीजिएगा, तो x उधर उधर, ये वाला x इधर आएगा तो प्लस एक्स, यहाँ पे हो गया बिरासी, ये वाला चौवन इधर आया तो प्लस चौवन हो गया, यहाँ पे क्या हो गया टू एक्स। अब इस दोनों को जोड़ेंगे, चार दो छः आठ पाँच तेरह, यहाँ से x का वैल्यू निकालेंगे कितना आएगा, देखिए टू इधर आएगा, दो छः बारह, दो अठे सोलह, तो x का वैल्यू कितना आया सिक्सटी एट। इसका मतलब इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो सही आंसर हो जाएगा सिक्सटी एट। क्वेश्चन नंबर दो सॉल्व करते हैं। देखिए किसी संख्या के साठ प्रतिशत में चालीस जोड़ने पर संख्या का अस्सी प्रतिशत प्राप्त होता है, वह संख्या क्या है। ऑप्शन चार दिया हुआ है, यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करके आपको बताना है। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, किसी संख्या के मान लेते हैं वो संख्या x है, x के साठ प्रतिशत, तो इसको कैसे लिखेंगे, x का साठ प्रतिशत में चालीस जोड़ने पर, तो इसमें हम लोग कितना जोड़ेंगे चालीस, तो संख्या का यानी कि x का अस्सी प्रतिशत प्राप्त होता है। समझ में आया। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, इसमें x का वैल्यू निकालेंगे, तो यहाँ पे हो गया x का का मतलब होता है गुना, ये वाला प्रतिशत यहाँ हो जाएगा हंड्रेड और यहाँ प्लस फोर्टी, ठीक है, तो x मल्टीप्लाई एट्टी, ये वाला हो जाएगा नीचे हंड्रेड। अब यहाँ पे क्या होगा, चाहे तो जीरो जीरो काट सकते हैं, दो तिया छः, दो पाँच दस, यहाँ हो जाएगा three x plus three x by five plus forty, यहाँ पे काट दीजिए, दो चौका आठ, दो पाँच छः दस, तो हो जाएगा फोर एक्स बाई फाइव। अब यहाँ पे फोर्टी को इधर रहने देते हैं, फोर एक्स बाई फाइव ये वाला इधर आएगा तो क्या हो जाएगा minus three x by five, इसमें से सॉल्व करेंगे तो जाएगा एक्स बाई फाइव, ठीक है, इस दोनों को सॉल्व करने से कितना आ जाएगा एक्स बाई फाइव। तो देखिए यहाँ से क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा इस फाइव का इस फोर्टी से, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा टू हंड्रेड, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी जो है सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करते हैं। एक संख्या का तीन चौथाई का दो बटे पाँच यदि दो सौ चार हो तो संख्या क्या करना है। देखिए चार ऑप्शन है, आपको सॉल्व करके ये बताना है इसमें से सही आंसर क्या है। वीडियो को पॉज करके पहले आप खुद से ट्राई कीजिए। देखिए क्या बोल रहा है, एक संख्या का तीन चौथाई, मान लेते हैं x का तीन चौथाई का दो बटे पाँच कितना है, दो सौ चार है, ठीक है। आप इस तरह के क्वेश्चन को अगर आप लिखने सीख गए ना तो फिर आसानी से निकाल सकते हैं। अब यहाँ क्या करेंगे, x का मान निकालेंगे तो जो कटेगा उसको काटेंगे। देखिए यहाँ से काट लेते हैं, इतना आ गया। अब इसको काटेंगे, तीन तिहाई नौ, तीन चौक बारह। अब क्या करना है, x इसको मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच चौक बीस, बीस का मल्टीप्लाई इससे कर देंगे तो कितना आएगा, सिक्सटी एट, ठीक है ना। तो कितना हो जाएगा आंसर, क्या हो जाएगा, सिक्स एट जीरो, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे रेलवे का जो एग्जाम होता है ना, रेलवे का एग्जाम में आपको एनटीपीसी में पूछा गया था इस तरह के सवाल, उसके बाद अभी सीबीटी टू में भी पूछा जाएगा, उसके बाद ग्रुप डी में पूछा जाता है, ठीक है। तो आप चैनल को Subscribe कीजिए, इस वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, इस मतलब बहुत सारे अपलोड हैं वीडियो, तो प्लीज़ देखिए उसको। क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व करते हैं। इस तरह के क्वेश्चन आपको पूछता है, जैसे देखिए दो अंकों से बनी संख्या अपने अंकों के योग का सात गुना है, समझ में आ रहा है। अंक पलटने से प्राप्त संख्या मूल संख्या से अठारह कम है, संख्या क्या होगा। इस तरह के क्वेश्चन का आप ऑप्शन से सॉल्व करें तो आपको बहुत जल्दी और आसानी से सॉल्व हो जाएगा। लेकिन मैं चाहूँगा आप बेसिक भी सीखें, उसके बाद हम लोग ऑप्शन से कैसे सॉल्व किया जाता है वो फिर देखते हैं। देखिए क्वेश्चन बोल रहा है दो संख्याओं से, दो अंकों से बनी संख्या, तो मान लेते हैं एक संख्या है टेन एक्स प्लस वाई। अच्छा टेन एक्स क्यों लिए, क्योंकि देखिए जैसे भी दो संख्या होगा यहाँ पे, तो यहाँ देखिए टेन सेवेंटी फाइव होगा, तो ये इकाई हो गया इकाई हो गया, तो ये हो गया सेवेंटी प्लस फाइव, इसको ऐसे लिखेंगे ना, बस उसी तरह से यहाँ पे लिख दिए हम लोग टेन एक्स प्लस वाई। ये संख्या है अंकों के योग का कितना है, ये सात गुना है, तो मान लेते हैं एक्स और वाई का, इसको एक्स और वाई हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, कितना है सात गुना है। तो अब इसको कैसे लिखेंगे यहाँ पे, जब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ पे हो गया टेन एक्स प्लस वाई, यहाँ हो गया seven x plus seven y, तो सेवन एक्स इधर आ गया, ten x minus seven x बराबर सेवन वाई, ये वाला वाई इधर आया तो माइनस वाई, तो कितना लिखेंगे इसको थ्री एक्स, और यहाँ पे कितना आएगा सिक्स वाई, तो सिक्स वाई को इधर लेके आएंगे तो माइनस सिक्स वाई बराबर जीरो। ये क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया आपको? चलिए यहाँ से अगर हम लोग चाहें तो थ्री एक्स, देखिए यहाँ पे थ्री एक्स बराबर सिक्स वाई, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा टू वाई, ठीक है, इसको मान लेते हैं इक्वेशन वन। उसके बाद देखिए फिर नेक्स्ट क्या बोल रहा है, अंक पलटने से प्राप्त संख्या मूल संख्या से अठारह कम है, तो यहाँ पे अंक पलट दें तो कितना हो जाएगा, टेन एक्स प्लस वाई, ठीक है, और माइनस अगर उल्टा कर दे इसको क्या हो जाएगा, टेन वाई प्लस एक्स, तो कितना कम है अठारह, इसलिए हम लोग यहाँ पे माइनस किए, देखिए यहाँ पे अंक पलट गया, समझ में आ रहा है। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा ten x plus y minus ten y minus x बराबर अठारह, टेन एक्स में से एक एक्स चला गया तो नाइन एक्स, ठीक है, यहाँ पे हो गया नाइन वाई बराबर अठारह, तो एक्स माइनस वाई बराबर टू, देखिए नाइन नाइन कट गया, नाइन से काट दिया तो समझ में आ रहा है, तो एक्स माइनस टू यहाँ पे हो गया इक्वेशन दो। अब क्या करना है, यहाँ पर x का वैल्यू अगर यहाँ पे रखते हैं टू वाई माइनस वाई बराबर टू, तो y बराबर कितना आ गया, y बराबर आ गया टू। देखिए ये जो x का वैल्यू है ना, यहाँ से टू वाई रखते हैं इक्वेशन वन से, तो y का वैल्यू टू आ गया, ठीक है। अच्छा इसी तरह से आप x का वैल्यू क्या पता कर सकते हैं, फोर, तो आपके पास x का वैल्यू पता है और y का वैल्यू पता है, ये नंबर था आपसे, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ हो जाएगा टेन एक्स प्लस वाई, तो यहाँ पे देखिए ten into four plus two बराबर फोर्टी टू, तो ऑप्शन नंबर जो होगा कौन सा, डी नंबर सही हो जाएगा फोर्टी टू। अब देखिए ये तो था बेसिक मेथड जो आपको पता होना चाहिए कैसे हम लोग निकालते हैं। अब यहाँ पे आप क्वेश्चन पढ़ते के साथ कैसे सॉल्व करेंगे इस तरह क्वेश्चन को, यहाँ ऑप्शन से चेक कीजिए। दो अंकों से बनी संख्या अपने अंकों के योग का सात गुना है, मान लीजिए ये दोनों संख्या है, इसको ऑप्शन से यहाँ पे इस इक्वेशन में पुट करिए जो ये बोल रहा है, अगर सेटिस्फाइड करता है तो आपका आंसर हो जाएगा, अदरवाइज ये बेसिक मेथड है, आपको पता होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व करते हैं। देखिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा है। किसी भिन्न के अंश तथा हर में यानी कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में से प्रत्येक में एक जोड़ने पर कितना जोड़ना, एक जोड़ना। चलिए मान लेते हैं यहाँ पे एक एक्स है, यहाँ पे वाई है, दोनों में एक एक जोड़ दिए, ठीक है, तो हम लोग को दो बाई तीन मिलता है। ये समझ में आ रहा है। अब यहाँ से हम लोग इक्वेशन निकालेंगे तो जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा, देखिए थ्री एक्स प्लस थ्री बराबर टू वाई प्लस टू, ठीक है, तो यहाँ हो जाएगा three x minus two y बराबर यहाँ पे हो जाएगा माइनस वन। क्यों माइनस वन होगा, क्योंकि थ्री हो जाएगा वन। तो मान लेते हैं ये इक्वेशन वन है, समझ में आया। अब दूसरा पढ़ते हैं, दूसरा क्या बोल रहा है, इसी भिन्न के मान लेते हैं ये एक्स और वाई है, अंश तथा हर में से एक घटाने पर, तो एक एक घटा दीजिए तो हम लोग को मिलता है वन बाई टू। अब इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ two x minus two y minus y, sorry one हो जाएगा यहाँ पे। देखिए इस वन कैसे मल्टीप्लाई करेंगे वही होगा, तो टू एक्स माइनस वाई यहाँ पे आ जाएगा वन, टू प्लस इधर आ जाएगा तो वन हो जाएगा। ये हो गया इक्वेशन दो। अब क्या करना है आपको, इक्वेशन वन और इक्वेशन दो को सॉल्व करना है, ठीक है। तो यहाँ पे three x minus two y बराबर वन है और यहाँ पे टू एक्स माइनस वाई बराबर वन है। अब कैसे इसको सॉल्व करेंगे आपको पता ही होगा, यहाँ पे इस यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे टू से और इसको मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से। क्यों करेंगे? क्योंकि ये एक्स एक्स सेम हो जाए तो कितना हो जाएगा यहाँ पे six x minus four y बराबर टू, यहाँ हो जाएगा six x minus three y बराबर थ्री। समझ में आ रहा है आपको? चलिए अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ माइनस, यहाँ प्लस, यहाँ माइनस। अगर यहाँ प्लस होता तो यहाँ माइनस कर देते, यहाँ माइनस होता है तो प्लस कर देते, साइन चेंज हो जाता है घटाने पर, तो ये कट गया। यहाँ फोर वाई में से यहाँ minus four y plus three y में से कितना आएगा माइनस वाई, या माइनस थ्री प्लस टू से कितना आएगा माइनस वन, तो वाई बराबर कितना आ गया वन। समझ में आपको वाई का वैल्यू कितना आ गया वन। अच्छा वाई का वैल्यू अगर वन आ गया है, देखिए यहाँ पे थोड़ा गलती है, ये माइनस वन है ना, तो यहाँ भी माइनस वन होगा, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस टू। अब माइनस टू और माइनस थ्री हो जाएगा माइनस फाइव, ठीक है, तो y का वैल्यू कितना आ जाएगा आपको फाइव हो जाएगा। समझ में आया आपको y का वैल्यू कितना हो जाएगा फाइव। और इसी तरह से आप ये y का वैल्यू चाहे तो आप इक्वेशन वन में रखिए या टू में रखिए, आपको x का वैल्यू निकल जाएगा। तो x का वैल्यू आपको क्या निकलेगा, जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो आएगा थ्री। समझ में आया? तो हम लोग का भिन्न क्या था एक्स वाई, तो x बराबर वाई यानी कि थ्री बाई फाइव। समझ में आया? इस तरह से हम लोग फ्रैक्शन फाइंड किए, तो ऑप्शन नंबर जो सी है सही आंसर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक भिन्न के अंश में 25% वृद्धि करना है और हर में 20% की कमी करना है, तो भिन्न क्या मिलेगा फाइव बाई एट मिलेगा। तो मान लेते हैं हम लोग का भिन्न क्या है एक्स और वाई है, ठीक है। अंश में कितना वृद्धि करना है, इसमें वृद्धि करना है हम लोग का कितना 25%, यानी कि मान लेते हैं 125% हो जाएगा, ठीक है ना। और y का कितना हो जाएगा, इसमें कमी करना है तो 80% हो जाएगा। तो जब ऐसा करेंगे तो हम लोग को कितना मिलेगा फाइव बाई एट मिलेगा। समझ में आया आपको? देखिए यहाँ पे 25% वृद्धि हुआ तो 125 और y का कितना हो जाएगा कमी तो हो गया 80% क्योंकि कमी हुआ। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो कैसे लिखेंगे, x मल्टीप्लाई 125 नीचे आ जाएगा कितना 100, यहाँ हो जाएगा y का का मतलब होता है मल्टीप्लाई 80 का आ जाएगा नीचे 100, ये कट गया। अगर उसके बाद हो गया फाइव बाई एट, तो ये देखिए अब इसको यहाँ पे हम लोग सॉल्व करेंगे तो x मल्टीप्लाई 125 नीचे हो गया y मल्टीप्लाई 80 बराबर पाँच बाई एट, तो इसको काटेंगे यहाँ पे आ जाएगा 10, इसको काटेंगे आ जाएगा यहाँ पे 25 और ये पाँच से काटेंगे पच्चीस पच्चीस पाँच दूना दस, तो x बराबर y बराबर क्या होगा, देखिए टू चला जाएगा ऊपर, ये फाइव आ जाएगा नीचे, तो टू बाई फाइव जो होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। समझ में आया? ये कैलकुलेशन आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं। और ये देखिए आप हम लोग डायरेक्ट यहाँ बोल सकते थे, लेकिन क्या है आपको थोड़ा सा बेसिक पता होना चाहिए कि क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं इस तरह से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी संख्या का दो बटे पाँच का तीन बटे सात यदि वन नाइन्टी एट है तो आपको बताना है संख्या क्या होगा। देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, मान लेते हैं एक संख्या क्या है, संख्या मान लेते हैं एक्स है, ठीक है, एक्स का दो बटे पाँच, तो दो बटे पाँच मल्टीप्लाई तीन बटे सात कितना है, तो वन नाइन्टी एट है। बस आपको यहाँ से सॉल्व करके आंसर निकालना है। तो देखिए काटते हैं, तीन छः अठारह, यहाँ बच गया एक, फिर तीन छः अठारह, इसको काटे कितना हो गया थर्टी थ्री। अब यहाँ x बराबर कितना हो जाएगा थर्टी थ्री मल्टीप्लाई सात पचे पैंतीस।
ठीक है। अच्छा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पे एक ट्रिक देखिए, तैंतीस के बाद क्या होता है, चौंतीस, एक का गैप है ना, तो जब भी ऐसा हो तो हम लोग इस तरह से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। जैसे इसके बाद क्या होता है थर्टी फोर, तो थर्टी फोर का स्क्वायर करेंगे, माइनस कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। तो थर्टी फोर का स्क्वायर कितना होता है, वन वन फाइव सिक्स होता है, उसमें से एक घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा वन वन फाइव फाइव। समझ में आया ना, मतलब यहाँ पे हम लोग ट्रिक भी सीख लिए। थर्टी फोर का स्क्वायर, देखिए थर्टी फोर का स्क्वायर है ना, कोई भी दो अंकों वाली संख्या का स्क्वायर कैसे निकालते हैं, इसके लिए भी शॉर्ट ट्रिक अपलोड है इसी चैनल पे। चार का करेंगे स्क्वायर, चार चौक सोलह का छः, कैरी रहा एक, चार तिया बारह, बारह दूना चौबीस, चौबीस एक पच्चीस, कैरी रहा दो, और तीन का स्क्वायर कितना होगा, तीन तिया नौ, नौ दो ग्यारह, तो ग्यारह सौ छप्पन आएगा, उसमें से एक घटा दीजिए ग्यारह सौ पचपन, तो ये दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी वीडियो का। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है। एक संख्या तथा उस संख्या का तीन बटे पाँच और दोनों का अंतर कितना है, पचास है। तो मान लेते हैं क्या संख्या x है, तो फिर x का तीन बटे पाँच और इस दोनों का अंतर कितना दिया हुआ है, पचास। अब यहाँ से x का वैल्यू निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, ये हो गया x, सॉरी यहाँ पे ये हो गया x और थ्री एक्स हो जाएगा minus three x by five बराबर फिफ्टी, इसके नीचे वन है, इस दोनों का एलसीएम लेंगे, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा five x minus three x बराबर फाइव बराबर फिफ्टी। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए क्या होगा, तो फाइव एक्स में से थ्री एक्स चला गया, टू एक्स बाई फाइव बराबर फिफ्टी, तो हो गया टू एक्स बराबर, इसको मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी इंटू फाइव, तो यहाँ पे हो जाएगा कितना ट्वेंटी फाइव, जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ पच्चीस, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक सौ पच्चीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, एक संख्या का चार बटे पाँच उस संख्या के दो तिहाई से दस अधिक है। समझ में समझ रहे हैं, देखिए एक संख्या का मान लेते हैं वो संख्या क्या है, मान लेते हैं वो संख्या है x, ठीक है। अब इस संख्या का कितना चार बटे पाँच, तो मान लेते हैं इसका चार बटे पाँच, ठीक है, उस संख्या के दो तिहाई, तो x का दो तिहाई से कितना अधिक है, तो इसमें से घटा देंगे तो कितना हो जाएगा दस, तभी ना होगा ये, इससे दस देखिए अधिक होगा। अब इस तरह से आप लिख दिए ना, अब इसको लिखने के बाद आराम से सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ हो जाएगा फोर एक्स नीचे फाइव, यहाँ हो जाएगा टू एक्स नीचे थ्री बराबर टेन। इस दोनों का एलसीएम लेंगे कितना आएगा फिफ्टीन, यहाँ पे देखिए पंद्रह को पाँच से डिवाइड करेंगे आएगा थ्री, तो हो जाएगा ट्वेल्व एक्स, यहाँ हो जाएगा पाँच या टेन एक्स बराबर टेन, तो ट्वेल्व एक्स में से टेन एक्स चला गया तो कितना बचेगा, तो बचेगा कितना टू एक्स बाई फिफ्टीन बराबर टेन, इसको काट दिए पाँच बार में तो एक्स से मल्टीप्लाई किए तो कितना हो गया पचहत्तर, ठीक है, इसका मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी जो है सही आंसर है। चलिए इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन और ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा। आपसे रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। सात सौ चालीस का पैंतीस प्रतिशत, तो मान लेते हैं सात सौ चालीस का पैंतीस प्रतिशत ये हुआ, ठीक है ना।
एक संख्या से चौंतीस अधिक है, कितना अधिक है? चौंतीस, तो मान लेते हैं x से कितना अधिक है? चौंतीस। ये हुआ इक्वेशन, ये बन गया, समझ में आया आपको? एक संख्या से चौंतीस अधिक है तो चौंतीस को इधर कर देंगे तो वही हो गया। अब इसको सॉल्व करेंगे, ये जीरो जीरो कट गया, देखिए पाँच दूना दस, पाँच सत्ते पैंतीस, यहाँ पे उतना जाएगा दो तीन छः, दो सौ, इतना आ गया। समझ में आया? अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, सत्ते सत्ते उनचास का नौ, सात इक्कीस और ये चार हो गया पच्चीस, बराबर x प्लस थर्टी फोर। तो यहाँ से x का वैल्यू कितना निकालेंगे, टू फिफ्टी नाइन, इधर चला जाएगा थर्टी फोर, जब इसको माइनस करेंगे कितना आएगा, टू टू फाइव। x का वैल्यू निकल गया। अब आपसे पूछ रहा है इस संख्या का दो बटे पाँच, तो इसका निकाल दीजिए दो बटे पाँच, तो पाँच चौक बीस, पच्चीस पच्चीस, जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा नाइन्टी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, नाइन्टी। तो इस तरह के सवाल आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। आप देख रहे होंगे कि अगर आप ये लैंग्वेज को समझ जाते हैं, समझ के इसको इक्वेशन में उतार देते हैं, तो फिर आसानी से आप x का वैल्यू निकाल सकते हैं। इस तरह के आपको क्वेश्चन पूछ लेगा, जैसे इसका वैल्यू क्या होगा, सिंप्लीफाई कीजिए, इस तरह से सिंप्लीफाई कीजिए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग कुछ इसका जो सामान्य नियम होता है, जो बेसिक नियम होता है, वो हम लोग पहले सीख लेते हैं। देखिए इसका कुछ नियम होता है, जैसे कि मान लीजिए जब भी आपको इस तरह से दिया रहे ए पे पावर m इंटू ए पे पावर n, ठीक है, इस तरह से दिया रहेगा, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो बेस है इसको बोलते हैं बेस यानी कि आधार, इसको बोलते हैं पावर यानी कि घात। समझ में आया आपको? तो जब भी बेस सेम रहेगा, ये दोनों सेम रहेगा और बीच में मल्टीप्लाई रहेगा, तो जो पावर होगा वो ऐड हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे ए लिखेंगे और ये दोनों पावर को m प्लस एन लिख देंगे। समझ में आया आपको? इस तरह से हम लोग ये सब कुछ बेसिक नियम पहले डिस्कस करते हैं, फिर हम लोग क्वेश्चन करेंगे। उसके बाद देखिए दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट में जब भी इसी तरह से रहे ए पे पावर एम बीच में रहे डिवाइड और ए पे पावर एन, तो हम लोग क्या करेंगे, बेस सेम होता है जब, तो ए लिखेंगे और एम पे एम माइनस एन यानी कि जो पावर है उसको हम लोग घटा देंगे, ठीक है। समझ में आया आपको? देखिए तीसरा नियम क्या बोलता है, जब भी आपको इस तरह से दिया रहे ए पे पावर एम और होल ब्रैकेट पे पावर एन हो, इस तरह से रहे, तो हम लोग क्या करेंगे, इसका इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, ए पे पावर एम मल्टीप्लाई एन हो जाएगा, ठीक है। बस इसी से रिलेटेड हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, ये अच्छे से आप ध्यान से देखिए, समझिए इसको। जब भी आपको इस तरह से लिखा रहेगा ए पे पावर सॉरी ए बी और पावर एन रहेगा, तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, ए पे एन मल्टीप्लाई ए पे एन, ठीक है। सॉरी यहाँ पे बी है तो यहाँ बी हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से लिख सकते हैं और फिर इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, समझ में आया? अच्छा, और जैसे मान लीजिए आपको इस तरह से दिया रहे ए बाई बी पे पावर एन, तो इसको हम लोग ना ऐसे भी लिख सकते हैं, ए पे एन और यहाँ पे बी पे एन, समझ में आया? इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, सेम है। उसके बाद आप एक चीज़ और याद रखिएगा, जैसे कि मान लीजिए आपको ये दिया रहेगा ए पे इस तरह से रहे, ठीक है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, सेम है ये वाला चीज़, देखिए सेम इसी तरह से ये जो है, तो क्या करना है, ए लिखेंगे और एम माइनस एन कर देंगे, समझ में आया?
और एक चीज़ याद रखिएगा, ए पे जो पावर ज़ीरो होता है इसका वैल्यू हमेशा वन होता है। जैसे एक्स पे पावर ज़ीरो वन, फाइव पे पावर ज़ीरो क्या हो जाएगा वन, ठीक है, सेवन पे पावर ज़ीरो क्या हो जाएगा वन। समझ में आया? जिस किसी पे भी जीरो लग जाएगा उसका वैल्यू कम क्या होगा, हमेशा वन होगा। चलिए फिर और भी हम लोग डिस्कस करेंगे, कोई भी मतलब नियम आएगा तो क्वेश्चन हम लोग शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन से शुरू करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन और टू सॉल्व करते हैं। देखिए इस तरह से दिया रहेगा, एट्टी वन पे क्या लिखा हुआ है, पावर थ्री बाई फोर है, तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको, यहाँ पे लिखेंगे एटी वन पे पावर थ्री बाई फोर। अच्छा एटी वन है, इसको कैसे लिख सकते हैं, थ्री पे पावर फोर लिख सकते हैं ना। देखिए three into three into three into three क्या होता है, एटी वन ही होता है ना, तो इसको ऐसे लिख दिए, इस पे पावर लिख दिए थ्री बाई फोर। अब यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे इस दोनों मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये वाला देखिए हम लोग पीछे डिस्कस किए थे ना, अगर ऐसे रहेगा तो क्या करना है, ए और एम इंटू एन एन कर देना है, समझ में आया। उसी तरह से इसको लिखेंगे थ्री, ये फोर और इससे मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री बाई फोर, तो ये कट गया, ठीक है ना। तो क्या बचा, थ्री पे पावर बचा थ्री, और थ्री पे पावर थ्री कितना होता है, ट्वेंटी सेवन, है ना, समझ में आया। चलिए क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है, इसको क्या करेंगे, देखिए वन बाई सिक्सटी फोर है और यहाँ पे माइनस टू बाई थ्री है। यहाँ पे क्या करना है, इसको उल्टा कर देंगे, समझ में आया, तो पावर हम लोग का प्लस हो जाएगा, तो इसको उल्टा करेंगे, इन्वर्स करेंगे तो सिक्सटी फोर हो जाएगा। जैसे सिक्सटी फोर के ये पावर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, तो यहाँ टू बाई थ्री हो जाएगा। जैसे लिखा हुआ है फाइव बाई सेवन, यहाँ लिखा हुआ है माइनस टू, तो जैसे इसको इन्वर्स करेंगे यानी कि सेवन बाई फाइव करेंगे तो पावर क्या हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा। समझ में आया आपको, है ना। अब यहाँ सिक्सटी फोर को क्या लिख सकते हैं हम लोग, सिक्सटी फोर को लिख सकते हैं फोर पे पावर थ्री या टू बाई थ्री होगा। देखिए जैसे ये four into four into four क्या होता है, सिक्सटी फोर होता है, तो इसको ऐसे लिखें। अब ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा three into two by three, तो ये कट के कितना आ गया, फोर पे स्क्वायर यानी कि सिक्सटीन। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना हो गया, इस क्वेश्चन का आंसर हो गया सिक्सटीन, और इस क्वेश्चन का आंसर कितना हो गया ट्वेंटी सेवन। समझ में आया। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये previous year में आया हुआ क्वेश्चन है। इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, पहले बेसिक से करते हैं। देखिए यहाँ पे सिक्स ट्वेंटी फाइव है, इसको कैसे लिख सकते हैं, फाइव पे पावर फोर लिख सकते हैं ना, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि फाइव को चार बार लिखेंगे तो इतना ही आएगा। उसके बाद यहाँ पावर लिख दीजिए, समझ में आ रहा है। उसके बाद इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं फाइव पे स्क्वायर और यहाँ पे हो गया टू पॉइंट सिक्स, समझ में आ रहा है। चलिए सिक्स टू फाइव को फिर लिख सकते हैं फाइव पे पावर फोर और यहाँ हो गया सिक्स पॉइंट सेवन फाइव। देखिए five into five into five, इसको चार बार जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आएगा, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अब यहाँ पे तो यही है, इसको ऐसे रहने देंगे, इसमें कोई चेंजेस नहीं करेंगे। अब क्या करना है, अब इस फोर का मल्टीप्लाई इससे हो जाएगा, है ना, ये वाला जो हम लोग डिस्कस किए थे इस इस तरह से रहेगा, तो क्या करेंगे, ए का पावर एम इंटू एन हो जाता है, समझ में आया। तो चलिए यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करके लिखेंगे तो हो जाएगा फाइव, और जब फोर का इससे मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए छः चौक चौबीस और पच्चीस चार को तो एक हो जाएगा, तो यानी कि हो जाएगा पच्चीस। समझ में आया। तो कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव आ गया जब इसको इसको मल्टीप्लाई किए तो। अब यहाँ पे हो गया फाइव, अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, फाइव पॉइंट टू, जस्ट मल्टीप्लाई कर देना है। अब यहाँ पे हो गया फाइव, फिर सेम इसी तरह से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, जब इसको करेंगे छः चौक चौबीस, यहाँ पे हो जाएगा सत्ताईस, फाइव पे पावर ट्वेंटी सेवन। उसके बाद हो जाएगा क्या यहाँ पे फाइव और वन पॉइंट टू है, रहने देंगे। अब क्या करना है, देखिए जब बेस सेम होता है तो पावर ऐड होता है, हम लोग ये वाला पॉइंट डिस्कस किए थे, ए पे पावर एन इंटू ए पे पावर एन, जब बेस सेम होता है तो पावर क्या होता है, जूट हो, मतलब ऐड हो जाता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो यहाँ भी वही हम लोग ऐड करेंगे, तो ऐड करके लिखते हैं, यहाँ हो जाएगा फाइव और इस दोनों को ऐड कर लेते हैं डायरेक्ट, तो कितना आ जाएगा थर्टी पॉइंट टू, ये भी दोनों ऐड हो जाएगा, ऐड हो जाएगा तो कितना आ जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी एट पॉइंट टू, समझ में आया। अब जब डिवाइड के फॉर्म में रहता है तो इसको ये तो हम लोग क्या करते हैं, पावर माइनस हो जाता है, तो यहाँ लिखेंगे फाइव और ये इस तरह से लिखेंगे ना, यहाँ पे माइनस, ये वाला ऊपर जाके माइनस होगा क्योंकि डिवाइड के फॉर्म में है। अब जब इसको माइनस करेंगे तो कितना आएगा, फाइव पे पावर टू हो जाएगा जब इसको माइनस करेंगे तो, यानी कि ट्वेंटी फाइव। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव। समझ में आया आपको। क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व करते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। इस तरह के सवाल आपके एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए रूट अंडर थ्री पे पावर फाइव इंटू रूट नाइन पे स्क्वायर, यहाँ पे एन दिया हुआ है, ठीक है, मतलब ये क्वेश्चन है, एन दिया हुआ है, एन का मान ज्ञात करना है, चार ऑप्शन है, आपको सॉल्व करके बताना है क्या होगा आंसर। तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए ध्यान से। इसको पहले हम लोग ये वाला क्वेश्चन लेते हैं, थ्री रूट अंडर यहाँ हो गया फाइव, नाइन पे स्क्वायर, थ्री पे एन इंटू थ्री पे रूट अंडर थ्री, ऐसे लिख दिए। अब इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए जब भी इस तरह से रहे, यहाँ पे ध्यान से देखिए, आपको ऐसे रूट अंडर टू रहेगा तो इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे वन बाई टू। अगर इस तरह से रहे, यहाँ पे लिख दिया थ्री तो थ्री पे हो जाएगा वन बाई थ्री। अगर रहे यहाँ पे मान लीजिए सेवन और इसके अंदर ऐसे लिखा रहेगा तो सेवन पे पावर वन बाई फोर हो जाएगा, ठीक है, वन बाई फोर। और यहाँ पे कुछ नहीं रहता है, इसका मतलब टू छुपा हुआ रहता है, तो इसको ऐसे लिखेंगे। तो इसी तरह से यहाँ पे थ्री को लिख सकते हैं ना, वन बाई टू बिल्कुल लिख सकते हैं। अब यहाँ पे नाइन को क्या लिख सकते हैं, थ्री पे स्क्वायर और यहाँ पे स्क्वायर, ये होल स्क्वायर हो गया, यहाँ थ्री स्क्वायर। उसी तरह से इस साइड भी उसी तरह से लिखेंगे, यहाँ पे थ्री क्या करना है यहाँ पे, और ये हो जाएगा वन बाई टू, समझ में आया। सॉरी यहाँ पे एक तो और थ्री होगा ना, ये वाला थ्री तो होगा ही होगा। अब यहाँ पे देखिए क्या करना है, सारा पावर यहाँ पे ऐड हो जाएगा थ्री और वन बाई टू मल्टीप्लाई पहले कर लेते हैं थ्री, और यहाँ दो का मल्टीप्लाई दो से हो जाएगा तो दो दूना चार, यहाँ पे हो गया थ्री पे पावर एन, और यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री पे पावर वन है, ठीक है, और ये वन इंटू थ्री पे पावर वन बाई टू, समझ में आ रहा है आपको। अब देखिए ये दोनों बेस सेम है, ये दोनों पावर जुटेगा, ऐड करेंगे तो क्या होगा बोलिए, तो जब इसको हम लोग ऐड करेंगे यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे ये पावर छूट गया, ये फाइव, तो यहाँ फाइव इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ फाइव बाई टू हो जाएगा, ठीक है। इसको फाइव बाई टू कर लीजिए। उसके बाद ये दोनों बेस सेम है, ये five by two plus four हो जाएगा। उसी तरह से यहाँ पे थ्री, यहाँ पे देखिए तीनों का बेस सेम है, ये तीनों जुड़ जाएगा, यानी कि n plus one plus one by two add कर लेंगे। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आएगा, थ्री, यहाँ पे चार दूना आठ, आठ पाँच तेरह बाई दो, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे जब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा एन, यहाँ हो जाएगा थ्री बाई टू, ठीक है। इसको जब सॉल्व करेंगे तो इतना आ जाएगा। अब देखिए क्या है, जब बेस क्या होता है, इक्वल होता है, मतलब जैसे ये थ्री और थ्री इक्वल है तो पावर भी इक्वल हो जाएगा, समझ में आ रहा है आपको। तो पावर को यहाँ पे इक्वल करते हैं, तो thirteen by two equal to n plus three by two. अब यहाँ से तो आप एन का मान निकाल सकते हैं, कैसे, थर्टीन बाई टू और इधर आ जाएगा ये थ्री बाई टू, तो यहाँ पर हो जाएगा एन। जब इसको सॉल्व करेंगे तो थर्ट तो कितना हो जाएगा, इसको सॉल्व कीजिए तो thirteen minus three by two तो कितना हो गया, यहाँ पे आ गया टेन बाई टू, तो कट के हो गया फाइव। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी जो है सही आंसर है, मतलब फाइव जो है सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत जल्दी बन जाएगा ये। देखिए क्वेश्चन नंबर जो फाइव है ये previous year में ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करना है और आपको बताना है ये चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे देखिए x बाई एक्स और ए माइनस बी है, तो इसको ऐसे लिख सकते, ए बाई बी है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं ना एक्स ए माइनस बी, ठीक है। मतलब देखिए जैसे ऐसे रहेगा x by x by x, यहाँ पे रहे मान लीजिए आपको टू, यहाँ थ्री, तो एक्स और ये क्या हो जाएगा टू माइनस थ्री होगा, ऐसे लिख सकते हैं इसको, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको। अब यहाँ पे और इसका मल्टीप्लाई तो ये होगा ही a square plus a b plus b square, clear है यहाँ तक। उसी तरह से यहाँ पे मल्टीप्लाई लिखेंगे, यहाँ भी देखिए एक्स लिखेंगे और बी माइनस सी हो जाएगा, बी माइनस सी जिसका मल्टीप्लाई होगा इससे, b square plus b c plus c square. Same उसी तरह से यहाँ भी करना है हम लोगों को, क्या लिखेंगे एक्स सी माइनस ए और इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा c square plus c a plus a square. यहाँ तक समझ में आया आपको ये कैसे हुआ। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक फार्मूला, किसका, a cube minus b cube का फार्मूला। तो बस लिख देंगे यहाँ पे direct a cube minus b cube, ठीक है। यहाँ पे मल्टीप्लाई है और यहाँ पे हो गया एक्स, यहाँ किसका फार्मूला दिख रहा है b cube minus c cube का, b cube minus c cube का, और यहाँ पे लिख देंगे x c cube minus a cube का। अब देखिए बेस जब सेम होता है तो पावर क्या होता है, ऐड हो जाता है ना, तो ये सबको हम लोग जोड़ देंगे। तो एक्स यहाँ हो गया a cube plus b cube, sorry यहाँ माइनस होगा, plus b cube minus c cube, फिर plus c cube minus a cube add हो जाएगा, क्योंकि तीनों का पावर बेस सेम है, पावर ऐड होगा। तो देखिए ये कटेगा कुछ, हाँ कट रहा है, ये माइनस में कट गया, ये सब कट जाएगा। तो एक्स पे पावर क्या बचा, जीरो। तो एक्स पे पावर जीरो इसका मतलब वन, किसी भी चीज़ पे जीरो पावर होता है तो वन आंसर होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे क्या पूछ रहा है, रूट अंडर टू तथा थ्री रूट अंडर थ्री, मतलब ये थ्री नहीं है, इसके अंदर ही है, ठीक है ना, में से कौन सा बड़ा है आपसे ये पूछ रहा है, कंपैरिजन पूछ रहा है। इस तरह के सवाल आपके एग्जाम में पूछता है। तो कैसे करेंगे, देखिए रूट अंडर टू को क्या हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, वन बाई टू बिल्कुल लिख सकते हैं, यहाँ पे ये छुपा हुआ है, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या करेंगे, उसी तरह से इसको लेंगे थ्री रूट अंडर थ्री, इसको कैसे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे थ्री और ये हो जाएगा वन बाई थ्री, जो यहाँ रहता है यहाँ चला जाता है। अब यहाँ पे क्या करना है, ध्यान से देखिए, ये वाला टू और ये वाला थ्री, तो क्या होगा, इसका हम लोग लेंगे एलसीएम, टू और थ्री का एलसीएम कितना आता है, सिक्स आएगा, समझ में आया। अब जो एलसीएम है ना, तो इसको और इसको हम लोग बना लेंगे सिक्स, इक्वल कर लेंगे, तभी हम लोग कंपेयर कर पाएंगे। तो इसको टू बना सिक्स बनाने के लिए क्या करेंगे, ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर यहाँ टू से करेंगे तो ऊपर से भी करना होगा ना, ताकि वैल्यू हम लोग का चेंज ना हो, समझ में आया। अब देखिए अब यहाँ पे क्या होगा, टू, ये जो थ्री है इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, तो इसको अंदर भी तो कर सकते हैं हम लोग, और यहाँ बच गया क्या वन बाई सिक्स, देखिए थ्री टू जा सिक्स, तो ऐसे लिख दिए। उसी तरह से ये वाला टू हम इसके ऊपर लिख देते हैं और वन बाई दो तिया छः यानी कि वन बाई सिक्स लिख दिए। अब यहाँ पे देखिए दोनों का पावर इक्वल हो गया, पावर इक्वल हो गया, ठीक है, समझ में आया। अब हम लोग क्या करेंगे, टू पे पावर थ्री है तो इसको क्या लिख सकते हैं, एट वन बाई सिक्स, यहाँ पे थ्री पे स्क्वायर, इसको क्या लिखेंगे नाइन वन बाई सिक्स। अब आप बताइए कौन सा ग्रेटर है, दोनों का पावर तो सेम है। जैसे मान लीजिए टू पे पावर फाइव है और यहाँ पे थ्री पे पावर फाइव है, जब पावर सेम होता है तो नीचे जो नंबर ग्रेटर होगा वही तो ग्रेटर होगा ना, तो इसका मतलब ये वाला संख्या बड़ी है, तो इसका मतलब ये आंसर हो जाएगा हम लोग का कौन, ये वाला संख्या जो होगा ग्रेटर होगा, समझ में आया। डायरेक्ट आप ऐसे भी कर सकते थे, इसको सिक्स से सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे देखिए टू है, वन बाई टू है, सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए दोनों में, तो इतना आएगा थ्री, तो टू पे पावर थ्री आ गया, और यहाँ पे क्या है थ्री पे वन बाई थ्री है, इसको भी सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो यहाँ पे टू थ्री पे, ऐसे भी कर सकते हैं, और लेकिन ये वाला सही तरीका होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व करते हैं, सेम previous ईयर में जो ऐसा सॉरी प्रीवियस वाला क्वेश्चन था उसी तरह का है। यहाँ पे ये तीन संख्या दिया हुआ है, आपसे पूछ रहा है आरोही क्रम में, आरोही क्रम क्या पता होता है, मतलब असेंडिंग ऑर्डर में इसको लिखना है। असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है, सबसे पहले छोटा फिर उससे ग्रेटर फिर उससे ग्रेटर, इस तरह से होता है ना असेंडिंग ऑर्डर। तो इसमें से सबसे छोटा कौन है ये पता करना है। तो देखिए उसी तरह से लिखेंगे, रूट अंडर टू को क्या लिख सकते हैं हम लोग, टू वन बाई टू लिख सकते हैं। यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं फोर वन बाई थ्री, और इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं सिक्स वन बाई फोर, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए टू थ्री फोर, इसका लेना है एलसीएम, एलसीएम किसका लेना है, टू का, थ्री का, फोर का, कितना आएगा ट्वेल्व आएगा, है ना। अब ट्वेल्व से क्या करना है, मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको, ये सभी को मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पे कट के कितना आ जाएगा, टू पे पावर सिक्स, समझ में आ रहा है आपको? और यहाँ पे हो जाएगा फोर पे पावर थ्री पे फोर, फोर पे पावर फोर आ जाएगा और ये थ्री, तो यानी कि सिक्स पे पावर थ्री। अब आप आसानी से बता सकते हैं टू पे टू पे पावर सिक्स कितना होता है, सिक्सटी फोर, फोर पे पावर फोर कितना होता है, टू फिफ्टी सिक्स होता है, ठीक है, टू फिफ्टी सिक्स, और सिक्स पे थ्री कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपको दो सौ सोलह। अब आप बताइए इसमें से सबसे ग्रेटर, सबसे छोटा नंबर कौन सा है, यही है, तो इसका मतलब यहाँ पे लिखेंगे रूट टू, ठीक है, और उससे इससे बड़ी कौन है, इससे बड़ी है ये वाला, तो इसको लिख देंगे ऐसे, और सबसे बड़ा कौन है, ये वाला, इसको लिख देंगे ऐसे। तो ये हुआ हम लोग का आंसर। समझ में आपको? इस तरह के क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट भी बहुत अच्छा है, ठीक है। यहाँ पे दिया हुआ है ये वाला इक्वेशन और ये इक्वेशन आपसे पूछ रहा है एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो देखिए हम लोग क्या करते हैं, पहले ये इक्वेशन लेते हैं, थ्री एक्स माइनस वाई बराबर ट्वेंटी सेवन है। इस ट्वेंटी सेवन को क्या लिख सकते हैं, थ्री पे थ्री लिख सकते हैं ना, समझ में आया आपको। अब यहाँ पे जब बेस सेम होता है, इक्वल होता है, तो पावर भी इक्वल होता है। इसका मतलब यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं एक्स माइनस वाई बराबर थ्री, तो इसको मान लेते हैं इक्वेशन वन। अब ये वाला लेते हैं, यहाँ देखिए क्या है, थ्री एक्स प्लस वाई बराबर टू फोर थ्री है। इस टू फोर थ्री को क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं ना थ्री पे फाइव, ठीक है, थ्री पे फाइव लिख सकते हैं इसको। अब जब बेस इक्वल, मतलब जब ये दोनों इक्वल होता है तो पावर भी इक्वल हो जाता है, तो x प्लस वाई बराबर फाइव हो जाएगा, ठीक है। इसको मान लेते हैं इक्वेशन टू। अब आपको पता होगा कि इक्वेशन वन और टू का कैसे सॉल्व किया जाता है। यहाँ पे देखिए x माइनस वाई बराबर थ्री है और यहाँ x प्लस वाई बराबर फाइव है। तो इसको क्या करेंगे, एक बार जोड़ते हैं, तो जोड़ेंगे तो ये कट गया, यहाँ पे टू एक्स आ गया, यहाँ एट, तो x बराबर कितना हो जाएगा फोर। उसी तरह से जब x का वैल्यू हम लोग इक्वेशन वन में रखेंगे तो y का वैल्यू कितना आ जाएगा, y का वैल्यू आ जाएगा वन, ठीक है ना। तो y का वैल्यू वन आ गया और आपसे पूछा था क्वेश्चन में क्या, x का वैल्यू यानी कि फोर, तो ऑप्शन नंबर सी जो है सही आंसर होगा। समझ में आपको? क्वेश्चन नंबर नाइन सॉल्व करते हैं। वीडियो पसंद आया तो आपको लाइक करना है, शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ। देखिए ये दोनों सेम है, दिख रहा है ना आपको, three by five three by five और बीच में मल्टीप्लाई है, तो इसका मतलब ये दोनों ऐड होगा, तो लिखेंगे डायरेक्ट इस तरह से, तो थ्री प्लस माइनस सिक्स ऐसे लिख देंगे, इक्वल टू यहाँ पे क्या है थ्री बाई फाइव और यहाँ हो गया टू एक्स माइनस वन, तो थ्री बाई फाइव थ्री और माइनस सिक्स कितना होता है, माइनस थ्री होगा, थ्री बाई फाइव यहाँ हो गया टू एक्स माइनस वन। अब देखिए बेस यानी कि ये जो है इक्वल है, जब ये इक्वल होता है तो पावर भी इक्वल हो जाता है, तो माइनस थ्री यहाँ हो गया टू एक्स माइनस वन, तो माइनस वन इधर आ जाएगा थ्री एक्स, तो प्लस वन बराबर टू एक्स, तो टू एक्स बराबर कितना हो गया माइनस टू। समझ में आया? देखिए तो यहाँ से ये कट गया तो माइनस वन, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया आपको, देखिए एक्स का वैल्यू आ गया आपको माइनस वन, तो ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो सही आंसर है इस क्वेश्चन का।
समझ में आया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, ये क्वेश्चन नंबर टेन कर लीजिए, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है। देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, इस तरह से दिया हुआ है और यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क है ये आपसे पूछ रहा है कि ऑप्शन में दिए हुए कौन सा होगा। तो यहाँ मान लेते हैं हम लोग एक्स। अब देखिए इसको मल्टीप्लाई करेंगे, दो तिया छः पे पावर थ्री, यहाँ पे डिवाइड लिख दीजिए, यहाँ हो जाएगा नौ चौक छत्तीस पे पावर दो, जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा दो सौ सोलह, ठीक है ना, हाँ दो सौ सोलह आएगा। यहाँ पे हो जाएगा पावर टू और ये क्वेश्चन मार्क की जगह मान लेते हैं एक्स, ये एक्स का वैल्यू हमको निकालना है। अब देखिए सिक्स को ऐसे रहने देंगे, डिवाइड छत्तीस को क्या लिख सकते हैं, सिक्स पे स्क्वायर लिख सकते हैं ना, और इसको क्या लिख सकते हैं, सिक्स पे पावर ये हो जाएगा आपको थ्री, ठीक है, यहाँ पे हो गया टू, समझ में आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे हो जाएगा सिक्स पे पावर थ्री डिवाइड, ये दोनों गुना हो जाएगा, समझ में आया, तो कितना हो जाएगा दो दोना चार और यहाँ हो जाएगा तीन दूना छः बराबर सिक्स पे यहाँ पे मान लेते हैं एक्स, ठीक है ना, यहाँ एक्स हो जाएगा पावर। अब देखिए यहाँ पे डिवाइड है तो ये दोनों में माइनस होगा, देखिए इस तरह से लिखेंगे ना, इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे ये उल्टा हो जाएगा, ऐसे कर सकते हैं आप डायरेक्ट अगर नहीं समझ में आ रहा है तो। अब यहाँ पे क्या आपको उसको काट सकते हैं, यहाँ कट के आ जाएगा सिक्स पे पावर कितना चार, मतलब सॉरी दो बचेगा ना, चार तो कट गया, तो सिक्स पे पावर थ्री इंटू सिक्स पे स्क्वायर बराबर सिक्स पे पावर एक्स। जब ऐसा रहता है तो हम लोग क्या करते हैं, देखिए बेस सेम होता है तो पावर को जोड़ते हैं, यानी कि यहाँ हो जाएगा फाइव, यहाँ हो जाएगा एक्स। अब बेस जब सेम रहे तो पावर इक्वल हो जाता है, तो एक्स का वैल्यू कितना हो गया फाइव, जो इस क्वेश्चन में हम लोगों से पूछ रहा था। तो ऑप्शन नंबर ए जो है सही आंसर है इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर वन में क्या है, संख्या ये दिया हुआ है, ठीक है, इसका ये देखिए पावर है का इकाई अंक क्या होगा, ऑप्शन दिख रहा है आपको, ऑप्शन चार ऑप्शन है, इसमें से कोई एक सौ एक ठो आंसर होगा, आपको बताना है। देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें कुछ ट्रिक्स होता है, कुछ ट्रिक है जो आपको याद रखना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए अगर लास्ट में ज़ीरो वन फाइव और सिक्स रहे, ठीक है, जैसे मान लीजिए ये Unit Digits, हमको सिर्फ ना लास्ट डिजिट से मतलब है, समझ में आया। जैसे यहाँ पे देखिए सेवन है ना, तो ये सारे नंबर से मतलब नहीं है, सिर्फ आपको Unit Digits इकाई अंक देखना है। तो अगर कभी भी कोई नंबर दिया हुआ जैसे जीरो वन फाइव सिक्स, इसमें से कोई एक भी नंबर हो और उस पर पावर कुछ भी हो, एक्स वाई जेड कुछ भी पावर हो, ठीक है, उसका जो Unit Digits आएगा वही आएगा। जैसे अगर जीरो रहे लास्ट में तो जीरो ही आएगा आंसर, Unit Digits वन रहेगा तो वन ही आंसर आएगा, फाइव रहा तो फाइव ही आंसर आएगा, सिक्स रहा तो सिक्स ही आंसर आएगा। समझ में आया? बहुत ही इंपॉर्टेंट concept है ये, आपको याद रखिए, बहुत आपका काम आसान कर देगा, ठीक है। बट अगर ये नहीं रहे, ये चारों में से नहीं रहे, तब कैसे सॉल्व करेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए दिया हुआ है टू वन थ्री सेवन, यह तो सेवन है, इस पर पावर दिया हुआ है, इकाई अंक क्या होगा। तो जब इसको छोड़ के, ये चारों को छोड़ के कोई भी नंबर हो तो हम लोग क्या करेंगे, ध्यान से देखिए। जैसे मान लीजिए ये है, तो ये तीनों नंबर को छोड़ के आप सिर्फ सेवन लीजिए, सेवन पे पावर लगा दीजिए कितना, सेवन फाइव थ्री, ठीक है, बाकी ये नंबर है यहाँ पे। तो क्या करेंगे, ये जो पावर है इसको फोर से डिवाइड करेंगे, समझ में आ रहा है। मतलब पावर को हमेशा फोर से डिवाइड करना है। फोर से क्यों डिवाइड करते हैं, क्योंकि सर्कल बनता है फोर से ही, ठीक है। अभी हम लोग नेक्स्ट पेज में डिस्कस करेंगे फोर से डिवाइड क्यों करते हैं। तो पावर को आप फोर से डिवाइड करिएगा, फोर से डिवाइड करने के बाद देखिए इसमें रिमाइंडर कितना बच रहा है, तो देखिए जब भी इस, जैसे इसको हम लोग डिवाइड करेंगे तो आपको पता है कि लास्ट का टू डिजिट को डिवाइड किया जाता है फोर से। तो जैसे ये फिफ्टी थ्री है, इसको जब हम लोग फोर से डिवाइड करेंगे तो कितने बार में देंगे, वन बार में दिए, यहाँ पे थर्टीन हो गया तो ट्वेल्व चला गया, यानी कि कितना रिमाइंडर बचा, यहाँ रिमाइंडर बचेगा वन, ठीक है। तो वन रिमाइंडर बचा तो सेवन पे पावर वन लिखेंगे। समझ में आ रहा है आपको? अगर टू रिमाइंडर बचता तो टू लिखते हैं, थ्री बचता तो थ्री लिखते हैं। अगर मान लीजिए कुछ भी रिमाइंडर नहीं बचेगा तो हम लोग यहाँ लिख देंगे फोर। क्लियर है? तो यहाँ पे जब आप इस नंबर को फोर से डिवाइड करोगे तो आपका रिमाइंडर बचेगा वन, तो वन यहाँ पे लिख देंगे पावर। अब सेवन का पावर क्या होता है, सेवन पे वन तो वन ही होगा, तो आंसर क्या आ गया आपका वन। तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है वन। समझ में आया? बहुत सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं इस वीडियो में, तो आप प्लीज़ लाइक कर दीजिए और शेयर भी कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलिए क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करते हैं। आई होप आपको वन समझ में आ गया होगा। देखिए क्या दिया हुआ है, थर्टीन पे पावर टू थाउजेंड थ्री का इकाई अंक क्या होगा, चार ऑप्शन है, आपको बताना है। अगर लास्ट में क्या रहे, जीरो वन और फाइव और सिक्स, अगर ये लास्ट में रहेगा ना तो इसका इकाई अंक कोई होगा। अगर डिफरेंट रहेगा इसको छोड़ के तो हम लोग क्या करेंगे, उस पावर को फोर से डिवाइड करेंगे। जैसे यहाँ पे थर्टीन है, थर्टीन पे पावर कितना है टू थाउजेंड थ्री, इसको फोर से करेंगे रिमाइंड मतलब डिवाइड, तो कितना बचेगा, जब इसको फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना बचेगा, थ्री बचेगा, है ना। जब भी इसको फोर से डिवाइड करेंगे कितना रिमाइंडर बचेगा, थ्री। तो जो इस पर थ्री ऐसे लिख दीजिए, तो थ्री पे पावर थ्री कितना होता है, तो इसको तीन बार लिखेंगे इस तरह से, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, कितना आया सत्ताईस, तो लास्ट डिजिट जो है सेवन, वही हम लोग का आंसर। तो ऑप्शन नंबर ए जो है सही आंसर है, ठीक है। देखिए मैं आपको समझा रहा हूँ इसीलिए इतना टाइम लग रहा है, अदर अदरवाइज कुछ क्वेश्चंस के बाद, चार पांच क्वेश्चन के बाद हम लोग डायरेक्ट आंसर मार्क करेंगे देखते के साथ, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three. Question number three बोल रहा है ट्वेंटी टू पे पावर कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी टू पे पावर ट्वेंटी थ्री। अब पूछ रहा है आपसे Unit Digits क्या होगा, चार ऑप्शन है, तो क्या करेंगे, यहाँ पे फोर को डिवाइड करेंगे पावर को, तो चार पाँच छः बीस चला जाएगा, थ्री रिमाइंडर बचेगा, तो टू पे पावर थ्री लिख देंगे। जो रिमाइंडर बचता है, जैसे देखिए ट्वेंटी थ्री को जब हम लोग फोर से डिवाइड करेंगे तो पाँच बार में देंगे इसको, है ना। यहाँ पे थ्री बच गया रिमाइंडर, तो ये जो थ्री होता है ना इसी को हम लोग यहाँ लिख देते हैं पावर के रूप में। अब टू पे पावर थ्री क्या होता है, एट होता है, तो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। समझ में आ रहा है आपको कैसे निकाला जाता है Unit Digits. चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में क्या पूछ रहा है आपसे, सेवन पे पावर एक सौ पाँच है, seven to the power one hundred five में इकाई अंक कितना होगा। तो अब आप बता सकते हैं क्या करना है, लास्ट में क्या होना, देखिए अगर जीरो वन फाइव सिक्स रहेगा और इस पे पावर कुछ भी रहेगा तो आंसर वही होने वाला है, ठीक है। ये बार बार क्यों लिख रहे हैं हम, ताकि आपको याद हो जाए अच्छे से। तो बट यहाँ पे डिफरेंट नंबर है, तो क्या करेंगे, पावर को फोर से डिवाइड करेंगे। जब इसको फोर से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, वन आएगा, है ना। तो रिमाइंडर जो वन आएगा वन लिख दीजिए। रिमाइंडर समझ में आ रहा है आपको, जैसे एक इसको जब हम लोग फोर से डिवाइड करेंगे, इसको टू बार में दिए तो यहाँ पे टू आया, यहाँ फाइव आया, ठीक है। फिर दिए सिक्स बार में तो ये चला गया, वन बचा रिमाइंडर, ठीक है ना। समझ में आ रहा है आपको। तो ये जो वन होगा इसी को यहाँ लिख देंगे, तो सेवन पावर वन सेवन ही होगा, तो ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है।
समझ में आ रहा है? तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को Subscribe करना है। चलिए ये क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन है, पावर वाला हम लोग देख लिए। अब यहाँ पे क्या करना है, देखिए आपको ये नंबर दिया हुआ है, इसका निकालना है इकाई अंक। सारे को मल्टीप्लाई नहीं करना है, अगर मल्टीप्लाई करने जाएंगे तो टाइम वेस्ट हो जाएगा, एग्जाम खत्म हो जाएगा। तो हम लोगों को क्या करना है, देखिए लास्ट नंबर लेना है फोर, यहाँ से लास्ट नंबर लीजिए एट, फिर यहाँ से लीजिए लास्ट नंबर सेवन और इसका लीजिए लास्ट डिजिट थ्री, ठीक है। अब सबको मल्टीप्लाई कीजिए तो चार अट्ठे कितना होता है बत्तीस। अब ये टू को मल्टीप्लाई कीजिए सेवन से, बत्तीस से नहीं करना है, ठीक है। तो टू को सेवन से करेंगे कितना आएगा फोर्टीन। अब ये जो फोर है ना इसको मल्टीप्लाई कीजिए थ्री से, कितना आएगा ट्वेल्व। तो ये जो टू होगा वही आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है, समझ में आया। अब देखिए इसको आप डायरेक्ट यहाँ से कर सकते थे, चार अट्ठे बत्तीस, बत्तीस का दो लेंगे, दो सत्ते चौदह, चार लेंगे, चार तिया बारह का दो, तो दो आंसर आ गया, है ना। मतलब कुछ सेकेंड में हम लोग आंसर बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करते हैं। ये आपको दिया हुआ है, इसका इकाई अंक पूछ रहा है, ठीक है, वन थ्री सेवन नाइन, ये चार ऑप्शन है। आंसर कौन सा होगा, तो देखिए क्या करना है हमको, ये पूरा नंबर से मतलब नहीं है, सिर्फ सेवन लेंगे। सेवन पे पावर हो गया वन फाइव थ्री, ठीक है, यहाँ पे वन पे पावर कुछ भी तो वन ही होता है, तो वन लिख दीजिए। अब यहाँ पे क्या करना है, सेवन है, सेवन पे पावर हम क्या बोले थे आपको कि जीरो वन फाइव सिक्स, ये चार अगर नंबर है और चार पे कुछ भी पावर रहे तो वही आंसर होगा, मतलब Unit Digits वही होने वाला है, है ना। और जब डिफरेंट रहे, इसको छोड़ के कोई भी नंबर रहे तो हम लोग क्या करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे। तो जब इसको 153 को फोर से डिवाइड करेंगे तो देखिए कितने बार में देंगे इसको, चार तिया बारह, ठीक है, यहाँ तीन आ गया, चार अट्ठे बत्तीस, तो यहाँ पे कितना आ गया एक, तो रिमाइंडर कितना बचा आपको, एक बचा रिमाइंडर। समझ में आ रहा है आपको। तो सेवन पे पावर एक लिखेंगे तो सेवन ही आएगा, और यहाँ तो वन आया था ये वाला से, तो कितना हो गया सेवन वन या सेवन, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा सेवन, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, यहाँ थोड़ा सा डिफरेंट है, यहाँ माइनस में जब रहे तो क्या करेंगे हम लोग, ठीक है, seven to the power ninety five minus three to the power fifty eight का इकाई अंक क्या होगा। चार ऑप्शन है आपके पास, I hope आप समझ गए होंगे कैसे Unit Digits निकालते हैं। सबसे पहले सेवन पे पावर नाइन्टी फाइव है तो क्या करेंगे, इस नाइन्टी फाइव को फोर से हम लोग डिवाइड करेंगे, है ना, तो कितने आएगा, नाइन्टी फाइव को जब फोर से डिवाइड करेंगे तो इसको वन टू बार में दिए, यहाँ बच गया वन, थ्री बार में दिए बच गया थ्री, तो थ्री जो रिमाइंडर होगा आपका, समझ में आ रहा है। देखिए फोर से इसको डिवाइड कीजिए, यहाँ वन यहाँ फाइव, फिर थ्री से देंगे तो ट्वेल्व चला गया थ्री, तो ये जो थ्री रिमाइंडर आया इसी को बस सेवन पे पावर लिखना है, यानी कि सेवन पावर थ्री लिख दिए माइनस, अच्छा थ्री पे पावर फिफ्टी एट है, इसको भी फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, इसको वन बार में दिए, यहाँ पे एटीन आया, फोर बार में दिए यानी कि टू आ गया, तो थ्री पे पावर टू लिख दीजिए। अच्छा सेवन पे पावर थ्री का मतलब क्या होता है, seven into seven into seven minus three into three, समझ में आ रहा है? सॉरी यहाँ थ्री होगा। तो देखिए सत्ते सत्ते उनचास, अब नौ को सात से करेंगे, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ का तीन लेंगे, ठीक है, और तीन यहाँ पे कितना हो गया नौ। अब यहाँ पे कितना आ गया माइनस सिक्स। अब यहाँ पे बताइए कि Unit Digits क्या होगा। देखिए जब भी माइनस में आपका आए तो आपको क्या करना है, उसमें प्लस टेन करना है, तो आंसर कितना आ जाएगा प्लस फोर, तो फोर होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। समझ में आया? जैसे माइनस में आपका लास्ट में कैलकुलेशन करने के बाद माइनस में आ रहा है आपको Unit Digits, तो उसमें प्लस टेन करना है हमेशा। प्लस टेन करने के बाद जो भी आंसर आएगा, जैसे फोर आया तो फोर हो गया आंसर, है ना। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट सॉल्व करते हैं। ये दिया हुआ इक्वेशन, इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, काम का लग रहा है, तो आपको लाइक करना है और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना है आपको, ठीक है। चलिए फोर पे हमको लोग को फोर लेना है। देखिए सबसे पहले क्या बोले थे आपको, वन हो, जीरो हो, वन हो, फाइव हो और सिक्स है। अगर ये चार में से एक भी नंबर रहेगा तो उसका Unit Digits वही आने वाला है। तो यहाँ देखिए पाँच दिया हुआ है, तो पाँच का Unit Digits तो पाँच ही आएगा, तो यहाँ से पाँच आ गया। और वन का Unit Digits कुछ भी पावर हो वन ही आएगा। अब यहाँ पर है फोर, फोर पे पावर दिया हुआ है ये, तो इस पावर को किससे डिवाइड करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे। तो लास्ट का सिर्फ टू डिजिट को डिवाइड कीजिए, पूरा को नहीं करना है। तो लास्ट का टू डिजिट करेंगे कितना आएगा, यहाँ पे देखिए आएगा, आ, इसको टू बार में दिए वन थर्टीन आ गया, फिर टू बार में देंगे, ये सॉरी थ्री बार में देंगे तो वन। तो यहाँ से रिमाइंडर क्या बचेगा आपको, देखिए अच्छे से समझिए आप, यहाँ पे टू बार में दिए तो हो गया वन थ्री, इसको देंगे थ्री बार में ट्वेल्व बचा वन, इसका मतलब रिमाइंडर क्या बच रहा वन, तो फोर पे पावर वन लिख देंगे। अब यह चार पाँच कितना हो गया बीस, तो जीरो हो गया रिमाइंडर, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, इस क्वेश्चन को आप देखते के साथ ही आंसर बता सकते थे। कैसे, यहाँ पे फाइव है और इसमें से एक भी अगर इवन नंबर हो, जैसे ये इवन नंबर है तो आंसर डायरेक्ट जीरो लिखना है, और अगर ऑड नंबर रहता तो आंसर सीधा फाइव होता है। समझ में आया? जैसे देखिए फाइव हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, जो भी नंबर दिया हो और एक भी फाइव हो और एक भी इवन नंबर आ जाए तो डायरेक्ट आंसर आपको Unit Digits जीरो लिखना है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या करना है, जीरो वन फाइव सिक्स, इतने बार हम लिख दिया, आपको अब याद हो गया होगा, ठीक है, इससे बार बार लिख रहे थे। तो सिक्स पे पावर कुछ भी हो तो Unit Digits वही आने वाला है, इसका मतलब यहाँ का Unit Digits तो आप देखते के साथ बोल दिए सिक्स होगा, ठीक है। अब थ्री पे क्या करना है, इसको फोर से डिवाइड करेंगे तो यहाँ से रिमाइंडर वन आएगा, ठीक है। तो थ्री पे पावर वन लिख दीजिए, मल्टीप्लाई, यहाँ भी हम फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा रिमाइंडर, यहाँ टू आएगा, तो सेवन पे पावर टू लिख दीजिए, तो यहाँ हो गया थ्री सिक्स और यहाँ हो गया फोर्टी नाइन, तो छः तिया कितना होता है अठारह। इस एट को फोर्टी नाइन से मल्टीप्लाई नहीं करना है, इस एट को नाइन से करना है, तो आठ नंबर कितना हो गया बहत्तर, टू ही देखिए Unit Digits, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन थोड़ा सा डिफरेंट है, इस तरह के भी सवाल आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। सेवनटीन पे पावर ये है, इलेवन पे पावर ये है, सेवन पे पावर ये है, तो इसका तो पावर डायरेक्ट आप बोल सकते हैं, यहाँ पे तो वन आने वाला है। अब यहाँ पे इसको फोर से डिवाइड करेंगे तो पूरा को नहीं, सिर्फ इसको डिवाइड करेंगे, यानी कि 99 को जब आप फोर से डिवाइड करेंगे तो टू बार में दिए एट, यहाँ बचा वन, अब इसको देंगे कितने बार में, फोर बार में, तो कितना हो गया सिक्सटीन थ्री, तो रिमाइंडर थ्री बचा, तो इसका मतलब हम लोग सेवन पे लिख देंगे थ्री, यहाँ पे माइनस, यहाँ भी वही होगा, सेम चीज़ है, दोनों तो सेम सेम है ना, यहाँ पे सेवन, तो सेवन पे पावर यहाँ भी थ्री हो जाएगा। तो देखिए सेवन पे पावर थ्री कितना होगा, तो इसको आप तो डायरेक्ट काट के यहाँ पे वन आंसर लिख सकते हैं। अगर इसको सॉल्व करना चाहें तो seven into seven into seven कितना हो जाएगा, सत्ते सत्ते उनचास, नौ सत्ते तिरसठ, तो यहाँ पे आ जाएगा three plus one minus three, तो ये कट के हो गया वन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए वन। बाकी तो आप यहाँ देखते के साथ काट सकते थे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपसे ये दिया हुआ है और इस पे पावर पूछ के आपसे इकाई अंक पूछ रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, ये वाला थ्री लेंगे और ये जो पावर है इसको फोर से डिवाइड करेंगे, तो ये देख रहे हैं पूरा पूरी डिवाइड हो जाएगा ये, इसका मतलब रिमाइंडर कुछ नहीं बचेगा। अब देखिए ध्यान से, जब रिमाइंडर कुछ नहीं बचता है तब हम लोग क्या करते हैं, जब मान लीजिए जो रिमाइंडर होगा, ठीक है, यहाँ पे आप नोट डाउन करके अच्छे से लिख सकते हैं, अगर रिमाइंडर में जीरो आ जाए यानी कि कुछ नहीं बचा हो, तब हम लोग पावर क्या ले लेंगे, तब हम लोग पावर एज्यूम करेंगे कि पावर फोर है, तो यहाँ पे पावर फोर लिखेंगे, यानी कि जब भी आपका रिमाइंडर जीरो आ जाए तो पावर लिखना है आपको फोर। तो थ्री पे पावर फोर कितना होता है, तीन तिहाई नौ तिया सत्ताईस, और ये हो गया एटी वन, तीन तिहाई नौ और यहाँ पे हो गया नौ, नौ दूना नौ नौ इक्यासी, तो एक आंसर हो जाएगा, सही है, ठीक है। जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो एटी वन आएगा तो वन Unit Digits हो जाएगा। समझ में आया आपको? मतलब आपको मेन ये समझाना था इस क्वेश्चन की मदद से कि जब भी रिमाइंडर जीरो आ जाए, जैसे मान लीजिए ये नंबर है, ये नंबर है और इस पे पावर है मान लीजिए कुछ भी, जैसे मान लीजिए सोलह है, ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, ये थ्री ही लेंगे और ये जो सिक्सटीन है इसको किससे डिवाइड करते हैं, फोर से, तो यहाँ तो देखिए पूरा पूरी कट गया, यानी कि रिमाइंडर जीरो आ गया। तो जब भी रिमाइंडर जीरो हो तो हम लोगों को फोर लेना है पावर में एज्यूम करके, जीरो नहीं लिखना है यहाँ पे, तो थ्री पे पावर फोर कितना होता है, एटी वन, तो वन आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए question number twelve, question number twelve इस टॉपिक से थोड़ा सा डिफरेंट है। ये क्वेश्चन ले मैंने इसलिए लिया ताकि आप कमेंट कर सके मुझे इसका आंसर। आपके लिए ये होमवर्क है, ठीक है। इसको बताइए कि आंसर क्या होगा। सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है, जीरो है या वन है या टू है या थ्री है। अभाज्य मतलब समझे, अभाज्य मतलब होता है प्राइम नंबर, ठीक है। प्राइम नंबर ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, इसी चैनल पे वीडियो अपलोड है प्राइम नंबर क्या होता है, और आप कमेंट करके बताइए कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। सबसे पहले देखिए ये फ्रैक्शन दिया हुआ है, इसका हम लोग पूछ रहे हैं महत्तम समावर्तक यानी कि एचसीएफ कैसे निकाला जाए। तो देखिए जब भी फ्रैक्शन दिया हुआ हो और आपसे पूछ ले कि एचसीएफ निकालना है तो आपको क्या करना है, जो न्यूमरेटर होता है यानी कि जो ऊपर वाला टर्म होता है, अंश होता है, उसका हम लोग निकालेंगे एचसीएफ, ठीक है। और नीचे वाले यानी कि हर जो होता है डिनोमिनेटर, उसका निकालेंगे हम लोग एलसीएम।
समझ में आया? उसी तरह से अगर आपसे एलसीएम पूछ ले, जैसे ये वाले टर्म का आपसे एलसीएम पूछता है, तो ऊपर वाले टर्म यानी कि अंश का हम लोग निकालते एलसीएम और हर का निकालते हम लोग एचसीएफ। समझ में आया ना आपको? देखिए एचसीएफ पूछेगा तो ऊपर वाले का एचसीएफ, एलसीएम पूछेगा तो ऊपर वाले का एलसीएम, बस ऐसे करके आप याद रख सकते हैं। तो चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। इसमें पूछा है आपको एचसीएफ, तो यहाँ पे लिखेंगे एचसीएफ बराबर, ठीक है, एचसीएफ बराबर क्या हो जाएगा, हमको अंश का यानी कि ऊपर वाले टर्म का क्या निकालना है, एचसीएफ। अब देखिए सेवन है, फोर्टीन है, सेवन है, तो एचसीएफ क्या होगा? अब आप बोल सकते हैं आराम से कि एचसीएफ सेवन होगा, क्योंकि सेवन ही एक ऐसा नंबर है जो इसको भी डिवाइड करेगा, इसको भी करेगा और इसको भी करेगा। तो हम लोग लिख लेंगे ऊपर में सेवन, ठीक है, समझ में आया ना। अब देखिए ऑप्शन पे भी ध्यान रखिए, ये तो ऑप्शन हो ही नहीं सकता है, ये तो पहले कट गया, ठीक है। अब ध्यान से देखिए नीचे वाले टर्म का निकालना है एलसीएम, एलसीएम किसका निकालना है, नाइन का, फिफ्टीन का, टेन का। यहाँ देखिए ध्यान से नाइन, फिफ्टीन और टेन का निकालना है हम लोगों को एलसीएम। अब इसमें से सबसे ग्रेटर नंबर क्या है, फिफ्टीन है, फिफ्टीन ले लिए, ठीक है, ये शॉर्ट ट्रिक है। अब इसके अंदर फिफ्टीन को क्या लिख सकते हैं, फाइव इंटू थ्री लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको। टेन को क्या लिख सकते हैं, फाइव इंटू टू, तो इसके अंदर फाइव तो है लेकिन टू नहीं है, तो इसके फिफ्टीन को हम लोग टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, फिफ्टीन इंटू टू। अब यहाँ पे देखिए नाइन का थ्री तो है लेकिन थ्री नहीं है, तो एक और थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, कितना आ जाएगा, तो यहाँ पे हो गया पंद्रह छक नब्बे, ठीक है ना। तो इस तीनों का एलसीएम कितना होगा, नाइन्टी, तो यहाँ पे लिख दीजिए नाइन्टी। अब देखिए कौन सा ऑप्शन सही है, तो ऑप्शन ये वाला बी नंबर जो है सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, सेवन बाई नाइन्टी। समझ में आया आपको फ्रैक्शंस का एचसीएफ कैसे निकालते हैं। चलिए एक और एग्जांपल से समझते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है, यहाँ पे दिया हुआ है नाइन बाई टेन, ये क्वेश्चन नंबर टू होगा, ठीक है। Nine by ten, twelve by twenty five, eighteen by thirty five, twenty one by forty का एचसीएफ क्या होगा, ठीक है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो हम लोग कैसे निकालेंगे, जब भी एचसीएफ पूछेगा तो ऊपर वाले टर्म यानी कि अंश का हम लोग को निकालना है एचसीएफ और नीचे वाले यानी कि हर का निकालना है एलसीएम। तो हम लोगों को नाइन, ट्वेल्व, एटीन और ट्वेंटी वन का निकालना है एचसीएफ। यहाँ पे लिखिएगा H C F equal to nine, twelve, eighteen, twenty one का एचसीएफ निकालना है। एचसीएफ क्या होता है, एक ऐसा नंबर जो सभी को डिवाइड कर दे। तो देखिए अगर हम लोग थ्री लेते हैं तो थ्री इसको भी डिवाइड करेगा, इसको भी करेगा, इसको भी करेगा और इसको भी करेगा, ठीक है ना। अगर नाइन लेते हैं तो नाइन इसको तो करेगा, इसको करेगा, बट ये दोनों को नहीं करेगा। तो एचसीएफ हम लोग का कितना होगा, थ्री, तो आप डायरेक्ट यहाँ पे थ्री लिख दीजिए। अब ऑप्शन पे ध्यान दीजिए तो ऑप्शन ये नहीं हो सकता आंसर, ये भी नहीं हो सकता आंसर, ठीक है, तो इसी दो में से कोई एक आंसर होगा। अब आप बिना सॉल्व किए ये भी बोल सकते हैं कि आंसर यही होगा, ये नहीं होगा, क्योंकि नीचे का निकालना है हम लोग को एलसीएम, और एलसीएम एक ऐसा नंबर होता है जो सभी से डिवाइड होता है। इसका मतलब जो भी होगा, तो जो इस नंबर है, जो हाईएस्ट नंबर है फोर्टी, या तो इसका इक्वल होगा या इससे ग्रेटर ही होगा, तो ये तो ऑप्शन नहीं हो सकता है। तो आंसर यही होगा आपको, सिंपल है, बिना सॉल्व किए आप ट्रिक कर दिए कि ऑप्शन नंबर बी ही सही आंसर होगा, ठीक है। देखिए टेन, ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव और फोर्टी का एलसीएम क्या होगा, ठीक है, इसका एलसीएम क्या होगा, बेसिक मेथड से आप निकाल लीजिएगा, एलसीएम यही होने वाला है। बाकी आपको हम मैंने बता दिया कि किस तरह से ऑप्शन को आप छांट सकते हैं और आंसर चूज कर सकते हैं। चलिए दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दो हम लोग एचसीएफ निकाले, अब हम लोग दो एलसीएम निकालते हैं फ्रैक्शंस का। जैसे ये दिया हुआ है one by three, two by nine, five by six, four by twenty seven का एलसीएम क्या होगा, ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। तो जब भी एलसीएम पूछेगा तो क्या करना है बोलिए तो, जी हाँ, ऊपर वाले का निकालना है एलसीएम, नीचे वाले का निकालना है एचसीएफ। समझ में आया? तो इसका मतलब हुआ कि यहाँ पे लिखेंगे एलसीएम, ठीक है, इस तरह से लिख लीजिए एलसीएम। अब ऊपर वाले का यानी कि जो अंश है वन टू फाइव फोर का एलसीएम निकालना है, तो इसका एलसीएम क्या होगा, तो आप देख ही रहे हैं इसका एलसीएम कितना होगा। अगर हम लोग ट्वेंटी लेते हैं तो एलसीएम आ जाएगा, ठीक है, ट्वेंटी, ट्वेंटी होगा, क्योंकि ट्वेंटी क्या होगा, टू से भी डिवाइड हो जाएगा, फाइव से भी हो जाएगा, फोर से भी हो जाएगा, तो एलसीएम हो जाएगा ट्वेंटी। अब ऑप्शन में ध्यान दीजिए, ये तो आंसर नहीं हो सकता, ये भी आंसर नहीं हो सकता, आंसर ये होगा, लेकिन यहाँ पे दिखा हुआ है नन ऑफ दिस, तो आप यहाँ पे फंस गए। अब आपको आंसर निकालना ही होगा पूरी तरह से सॉल्व करके, ठीक है। चलिए कोई नहीं, निकालते हैं। नीचे का एचसीएफ निकालना है तो थ्री नाइन सिक्स ट्वेंटी का एचसीएफ क्या होगा, तो आप देख रहे होंगे कि एक थ्री ही एक ऐसा नंबर है जो इसको भी डिवाइड करेगा, इसको भी करेगा, इसको भी करेगा, इसको भी करेगा, तो एचसीएफ कितना हो गया थ्री। तो ऑप्शन नंबर देखिए सी हम लोग का सही आंसर है। समझ में आया? देखिए एचसीएफ और एलसीएम अगर आप समझ गए अच्छे से ना, तो आप बहुत ही आसानी से सीधा ऑप्शन देखकर ही आंसर कर सकते हैं, आपको सॉल्व भी नहीं करना होगा। एचसीएफ हमेशा सबको डिवाइड करता है और एलसीएम हमेशा डिवाइड होता है। आप ये लाइन लिख लीजिए, एलसीएम होता है, ठीक है, डिवाइड होता है, और एचसीएफ डिवाइड क्या करता है, करता है, ठीक है ना। एचसीएफ हमेशा डिवाइड करेगा। जैसे देखिए इस तीनों का, ये सभी का हम लोग एचसीएफ निकालें तो थ्री क्या करेगा, इस सबको डिवाइड करेगा, और एलसीएम क्या होगा, डिवाइड होगा। तो आप ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व करते हैं। अब इसको देखिए, यहाँ क्वेश्चन नंबर फोर में क्या पूछ रहा है, two by three, three by five, four by seven, nine by thirteen का एच सी एफ एल सी एम क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन में आपको सिर्फ एच सी एफ दिया होगा, बट एल सी एम में हम लोग इंक्लूड कर दिए, कोई नहीं, हम लोग सॉल्व करते हैं इसको। एच सी एफ निकालने के लिए बोला है, तो एच सी एफ जब निकालना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, अंश का निकालते हैं एच सी एफ, नीचे वाले टर्म का निकाल देते हैं एल सी एम, और एल सी एम जब पूछेगा तो ऊपर वाले टर्म का एल सी एम, नीचे वाले टर्म का एच सी एफ, ठीक है। बार बार इसलिए लिख रहे हैं ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए यहीं पर। तो सबसे पहले एच सी एफ निकालते हैं। देखिए एच सी एफ क्या होता है, एच सी एफ निकालने के लिए अंश का हम लोग को ये सब का निकालना होगा एच सी एफ, तो टू है, थ्री है, फोर है, नाइन है। तो क्या कोई ऐसा नंबर है जो इस चारों को डिवाइड कर रहा है? तो आप बोलिएगा नहीं, इसका मतलब वन ही होगा जो इस चारों को डिवाइड करेगा, तो इस सब का एच सी एफ क्या होगा, वन। समझ में आया? अब एल सी एम क्या होगा, थ्री फाइव सेवन थर्टीन, तो इस सब का एल सी एम क्या होगा, यहाँ देखिए थ्री है, फाइव है, सेवन है, थर्टीन है, कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो इस तीनों सभी को चारों को डिवाइड करे। तो हम लोग क्या करेंगे, चारों को मल्टीप्लाई करेंगे, हम लोग का वही हो जाएगा क्या, एलसीएम, है ना। जब डिवाइड नहीं होता तो सीधा मल्टीप्लाई करते हैं, तो मल्टीप्लाई कीजिए, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, एक सौ पाँच को तेरह से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है ना। तो कितना आएगा, यहाँ पे हो गया देखिए थ्री फोर पंद्रह, यहाँ हो गया एक सौ पाँच, तो हो गया पाँच छः तीन, देखिए तेरह सौ पैंसठ, ठीक है ना। तो एलसीएम कितना आया, तेरह सौ पैंसठ, तो यहाँ लिख दीजिए तेरह सौ पैंसठ। अब बताइए कौन सा ऑप्शन सही है एचसीएफ के लिए, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो सही है एचसीएफ के लिए। समझ में आ रहा है आपको। अब एलसीएम निकालते हैं, क्योंकि एलसीएम में भी इसमें हम लोग इंक्लूड कर दिए ताकि और अच्छे से आप सीख सकें। तो एलसीएम के लिए ऊपर वाले टर्म का एलसीएम निकालना है, टू है, थ्री है, फोर है, नाइन है। तो देखिए यहाँ पे टू थ्री फोर नाइन, सबसे ग्रेटर नंबर नाइन ले लिए, ठीक है ना। अब नाइन ले लिए, नाइन के अंदर थ्री है काट दिए, अब ले लेंगे फोर, फोर के अंदर टू है तो काट दिए, तो नौ चौक कितना हो जाएगा छत्तीस। तो एलसीएम कितना, ऊपर का एलसीएम कितना आ गया थर्टी सिक्स, ठीक है। अब एचसीएफ निकालना नीचे वाले का, थ्री फाइव सेवन थर्टीन, तो एक ही वन ऐसा नंबर है जो इस सभी को डिवाइड कर रहा है, बाकी कोई और नहीं, तो एचसीएफ हो गया वन। तो एलसीएम कितना हो गया थर्टी सिक्स, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो गया। तो ये हो गया एलसीएम और ये हो गया एचसीएफ इस क्वेश्चन का। समझ में आया आपको। चलिए वीडियो पसंद आया तो आपको लाइक करना है। चलिए दो और एग्जाम्पल से हम लोग सॉल्व करते हैं और अच्छे से डाउट क्लियर करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, ये क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे ट्रिक की मदद से, ठीक है। Eight nine twelve fifteen twenty twenty five का एलसीएम और एचसीएफ क्या होगा। तो सबसे पहले एलसीएम निकालते हैं। देखिए एलसीएम हम लोग बेसिक मेथड से निकालने जाएंगे, काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, तो शॉर्ट ट्रिक से हम लोग निकालते हैं। देखिए यहाँ पे ध्यान, सबसे इसमें से ग्रेटर नंबर कौन सा है, तो ट्वेंटी फाइव है, ट्वेंटी फाइव को यहाँ पे लिख दीजिए। समझ में आया ना, सबसे ग्रेटर नंबर ट्वेंटी फाइव लिख दिए। अब ट्वेंटी फाइव लिख दिए, ठीक है। इस ट्वेंटी फाइव को क्या लिख सकते हैं, इस ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं फाइव इंटू फाइव, बिल्कुल लिख सकते हैं। इसके अंदर एट नहीं है तो ये वाला एट ले लेंगे, ट्वेंटी फाइव के अंदर एट ले लिए। इसके अंदर नाइन भी नहीं है तो ये नाइन भी ले लेंगे, ठीक है। इसके अंदर देखिए ट्वेल्व नहीं लेंगे, क्यों, ट्वेल्व को हम लोग लिख सकते हैं ना थ्री इंटू फोर, और एट को लिख सकते हैं फोर इंटू टू, तो फोर भी है, और नाइन को लिख सकते हैं थ्री इंटू थ्री भी, तो ट्वेल्व नहीं लेना है। फिफ्टीन को क्या लिख सकते हैं, फाइव इंटू थ्री, समझ में आ रहा है आपको। इसके अंदर देखिए फाइव भी है और थ्री भी है, तो फिफ्टीन भी नहीं लेना है। ट्वेंटी लेंगे, हाँ ट्वेंटी भी नहीं लेना है, क्यों नहीं लेना है, देखिए ट्वेंटी को कैसे लिख सकते हैं, ट्वेंटी को लिख सकते हैं फाइव इंटू फोर, और यहाँ पे देखिए फाइव भी है फोर भी है, तो ट्वेंटी भी नहीं लेना है। ट्वेंटी फाइव तो ऑलरेडी ले चुके हैं। अब ये नंबर को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा एस एल सी एम निकल जाएगा। तो कैसे करेंगे, देखिए अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, पच्चीस को आठ से करेंगे तो दो सौ, दो सौ को नौ से करेंगे तो कितना आएगा अट्ठारह सौ, तो एलसीएम आ गया अठारह सौ, ठीक है। आपको बेसिक मेथड से नहीं करना है, ये वाला ट्रिक यूज़ करना है बहुत ही आसानी से। अब इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसका एचसीएफ क्या होगा बोलिए तो, एचसीएफ तो देखिए ए वन एक ऐसा नंबर है जो सभी को डिवाइड कर रहा है, तो एचसीएफ सीधा देखते के साथ बोल सकते हैं वन होगा। समझ में आया? एक और हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करते हैं, शॉर्ट ट्रिक की मदद से निकालेंगे एलसीएम एचसीएफ। तो सबसे पहले निकालते हैं एलसीएम, ठीक है, एलसीएम। तो सबसे हम लोग क्या बोले थे ट्रिक में कि जो सबसे ग्रेटर नंबर है, ग्रेटर नंबर इसमें फोर्टी दिख रहा है, फोर्टी ले लीजिए यहाँ पे, ठीक है ना, फोर्टी ले लिए। अब इस फोर्टी को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं ना एट इंटू फाइव, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो एट तो है इसके अंदर, तो ये एट नहीं लेना है, समझ में आ रहा है आपको। अब ये फोर्टी तो ले लिए, इसको क्या लिख सकते, अब यहाँ पे थर्टी सिक्स है तो इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं आपको फोर इंटू टेन, बिल्कुल लिख सकते हैं। यहाँ पर फोर है और थर्टी सिक्स को क्या लिख सकते हैं, नाइन इंटू फोर, तो फोर इसमें भी है तो फोर नहीं लेना, सिर्फ नाइन, तो इसको ले लीजिए फोर्टी को नाइन ले लीजिए। और समझ में आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे क्या ट्वेंटी फोर लेंगे, ट्वेंटी फोर नहीं लेंगे, क्यों नहीं लेंगे, देखिए इसको लिख सकते हैं एट इंटू फाइव, फोर्टी को यहाँ पे देखिए फोर भी है, ठीक है, फोर भी है, और यहाँ पे इसको लिख सकते हैं कितना, सिक्स इंटू फोर। यहाँ देखिए इसको लिख सकते हैं एट इंटू फाइव और इसको लिख सकते हैं थ्री इंटू थ्री, एट भी है इसके अंदर, और ट्वेंटी फोर को क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी फोर को लिख सकते हैं हम लोग एट इंटू थ्री, तो एट भी है थ्री भी है, तो एट भी है थ्री भी है, तो ट्वेंटी फोर भी नहीं लेना है, ठीक है। थर्टी सिक्स तो हो गया, फोर्टी भी हो गया, ट्वेल्व तो नहीं लेना है, क्यों नहीं लेना है, ट्वेल्व का देखिए यहाँ पर ट्वेल्व को क्या लिख सकते हैं, फोर इंटू थ्री, एट को लिख सकते हैं फोर इंटू टू, तो फोर भी है थ्री भी है, तो ट्वेल्व भी नहीं लेना है। बस यही दो नंबर है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे इतना, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है, अदरवाइज बहुत ही शॉर्ट ट्रिक्स, बहुत ही जल्दी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए जैसे अब चार है, पाँच है, एट है, और यहाँ पे ले लेते हैं मान लीजिए सिक्सटीन, तो इसका एलसीएम क्या होगा, सबसे ग्रेटर नंबर सिक्सटीन लिए, सिक्सटीन के अंदर एट भी है क्योंकि इसको लिख सकते हैं एट इंटू टू, तो एट नहीं लेंगे। इसके अंदर फोर भी है क्योंकि इसको लिख सकते हैं फोर इंटू फोर, तो फोर नहीं लेंगे, लेकिन फाइव नहीं है तो इसको लेंगे फाइव, मल्टीप्लाई करेंगे एट्टी, तो ये सबका एलसीएम क्या हो जाएगा एट्टी। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। कमेंट करके बताइए कैसा लगा है, किसी भी तरह का डाउट हो तो कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you so much for watching this video, God bless you all.